आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में अगर नेविगेशन बटन्स पर यहाँ पर टच करते हैं तो यहाँ पर आपके फ़ोन में जो वाइब्रेशन होती है आप उसे बंद कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर हैप्टिक फीडबैक को ऑन करने पर आपको ये प्रॉब्लम आती है, तो अपने फ़ोन के हैप्टिक फीडबैक को या फिर नेविगेशन बटन्स की वाइब्रेशन को आप बंद कैसे कर सकते हैं किसी एंड्रॉयड मोबाइल में, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर इसके लिए आपको अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन। तो यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आपको इजीली मिल जाएगा। यहाँ पर अगर नहीं मिलेगा तो ऊपर आप सर्च कर सकते हैं, यहाँ पर आपको टाइप करना होगा sound and vibration. Sound type करते ही ये ऑप्शन आ जाता है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम सेटिंग्स से इसे क्लिक करके ओपन करते हैं। अब साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स में आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन देखना है यहाँ पर वाइब्रेट ऑन टच के नाम से, या फिर अगर आपके पास कोई नया फ़ोन है तो नए फ़ोनों में आजकल आता है यहाँ पर हैप्टिक फीडबैक के नाम से। यहाँ पर आप देख सकते हैं हैप्टिक फीडबैक का ऑप्शन आपका चालू होगा या फिर वाइब्रेट ऑन टच के नाम से होगा। तो जिस नाम से है आप उस ऑप्शन को बंद कर दीजिए इस पर क्लिक करके, और बंद करने के बाद आप देख सकते हैं नेविगेशन बटन्स की वाइब्रेशन यहाँ पर बंद हो जाएगी। तो इस तरह से आप अपने किसी एंड्रॉयड मोबाइल में Navigation Buttons Vibration को बंद कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।